नमस्कार साथियों, उत्तर प्रदेश बोर्ड नागरिक शास्त्र कक्षा बारह के नौ बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और ये जो प्रश्न है ये यूपीएससी के आईएएस परीक्षा में भी उतना ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि दलित आंदोलन, महिला आंदोलन और पर्यावरणीय आंदोलन, इन सबसे पिछले दिनों यूपीएससी के आईएएस परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं। तो उसके लिए भी ये एग्जाम्पल के रूप में कुछ चीज़ें इसमें से मिल सकती हैं जिसको कि उत्तर लेखन में इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो चल एक एक क्वेश्चन पे नज़र डालते हुए उस पर उसका उत्तर प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन है, दलित पैंथर्स संगठन की स्थापना कब की गई? तो दलित पैंथर्स के बारे में पहले समझ लें। दलित पैंथर्स एक ऐसा युवाओं का संगठन था जो कि दलित लोगों की आवाज़ को, दलित लोगों के मुद्दे को उठाने का प्रयास करता था। इसके बारे में यहाँ पर थोड़ा सा जान लेते हैं। जो दलित पैंथर्स ने मुद्दे उठाए थे वो था सामाजिक असमानता का, दूसरा जातिगत आधार पर जो भेदभाव होता है दलितों के साथ, वंचितों के साथ, या जो तथाकथित निम्न जाति के लोग होते हैं उनके साथ, तीसरा दलित महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार, चौथा दलितों का सामाजिक और आर्थिक उत्पीड़न, पांचवा दलितों के नए दलितों के लिए आरक्षण कानून, छठा सामाजिक न्याय, सातवां छुआछूत का विरोध। और छुआछूत का विरोध संविधान के अनुच्छेद सत्रह में भी किया गया है, यानी संवैधानिक रूप से भी यदि सार्वजनिक स्थल पर छुआछूत वाली घटनाएं होती हैं तो ये पूरी तरीके से असंवैधानिक है और इसके लिए बाकायदा एक कानून भी बना हुआ है, उसके तहत सज़ा भी मिल सकती है। दलित पैंथर्स जो युवाओं का समूह था उसका उदय उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। तो इस प्रकार से इस पहले क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ बहत्तर। दूसरा क्वेश्चन, ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य में शुरू हुआ था? तो ताड़ी विरोधी जो आंदोलन था, ताड़ी मुख्य रूप से एक प्रकार से जो मदिरा बनाया जाता है वो उससे संबंधित है, और ये कहाँ पर शुरू हुआ था? तो इसका पहला ऑप्शन है बिहार या आंध्र प्रदेश या गुजरात या केरल। तो इसके बारे में अध्ययन करते हैं। तो ताड़ी विरोधी आंदोलन मुख्य रूप से शराब से संबंधित था। इसको महिलाओं ने बहुत तेज़ी से उठाया था, जिसमें ये सारे मुद्दे थे, उसको क्रमशः लिखा हुआ है। घरेलू हिंसा, क्योंकि यदि कोई पुरुष शराब पीता है तो अक्सर ऐसा देखा जाता है कि घरेलू हिंसा हिंसा की घटनाएं आती हैं, और भारत में बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनको घरेलू हिंसा का शिकार होना पड़ता है। दूसरा दहेज प्रथा, तीसरा यौन उत्पीड़न, चौथा लैंगिक भेदभाव, पांचवा व्यक्तिगत एवं संपत्ति कानूनों की मांग, छठा समान राजनीतिक प्रतिनिधित्व।
और जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किया गया था उन्नीस सौ बानबे और तिरानबे में, जिसके तहत पंचायती राज में महिलाओं को एक तिहाई सीटों का आरक्षण दिया गया है, तो वो एक प्रकार से समान राजनीतिक प्रतिनिधित्व की जो मांग की गई थी उसका ही परिणाम था। अगर प्रश्न में ये पूछा जाए कि ताड़ी विरोधी आंदोलन कब शुरू हुआ था, तो ये 1990 के दशक में शुरू हुआ था, यानी कि 1990 से शुरू हुआ था। प्रश्न में पूछा गया है कि इसका आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था, तो आंध्र प्रदेश से शुरू हुआ था ये। आंध्र प्रदेश का दो शहर, एक चित्तूर एक नेल्लौर। सबसे पहले चित्तूर में शुरू हुआ था, फिर नेल्लौर में शुरू हुआ और धीरे धीरे करते करते आंध्र प्रदेश के 5000 गाँवों का सहयोग मिला और ताड़ी विरोधी आंदोलन जो है और तेज़ी से बढ़ने लगे। इस प्रकार से दूसरे क्वेश्चन का आंसर है option number B, Andhra Pradesh. तीसरा क्वेश्चन है, मछुआरों या ताड़ी विरोधी आंदोलन कब शुरू हुआ? तो इसका मैंने उत्तर उसमें बताया, आपको क्या लगता है इसमें कौन सा उत्तर सही है उसको कमेंट सेक्शन में बताइए। चौथा क्वेश्चन है, मछुआरों के राष्ट्रीय संगठन का नाम है। तो मछुआरों का जो राष्ट्रीय संगठन था उसका क्या नाम है? पहला ऑप्शन नेशनल फिशवर्कर्स फोरम, दूसरा फिश संगठन, तीसरा फिश संघ, चौथा फिश मंच। तो इसके बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा एन एफ के, एन एफ एफ के बारे में। नेशनल फिशवर्कर्स फोरम ये एक प्रकार से जो मछली का व्यापार करते हैं या जो मछली पालन पे अपना रोजगार चलाते हैं उनसे संबंधित एक फोरम था। इनका जो मुख्य मुद्दा था, और ये भी 1980 के दशक में शुरू हुआ था। इनका मुद्दा पहला था ये, ये था कि फ़िश फार्मिंग में प्रौद्योगिकी का उपयोग नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर टेक्नोलॉजी का उसमें प्रयोग करेंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उस पर रोज़गार पाते हैं, उनका रोज़गार छिन जाएगा। दूसरा उनका था कि उदारीकरण ना हो, फ़िश फार्मिंग वाले क्षेत्र में उदारीकरण ना हो। उदारीकरण मतलब ये कि बहुत सारे अगर विदेशी लोग भी आएंगे भारत में अपने टेक्नोलॉजी के माध्यम से अधिक मात्रा में फ़िश फार्मिंग करेंगे तो यहाँ की रोज़गार की संभावना धीरे धीरे कम होती चली जाएगी और हमारा जो घरेलू व्यापार है वो एक प्रकार से कम हो जाएगा। तो इसके लिए उदारीकरण का विरोध किए थे। तीसरा, यंत्रीकृत मत्स्य आखेट नहीं होना चाहिए। तो ये तीन मुख्य रूप से नेशनल फिशवर्कर्स फोरम का मुद्दा था और ये लघु उत्तरीय प्रश्न में भी इस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि एन एफ एफ का क्या उनके उद्देश्य थे। और जो मत्स्य आखेट होता है वो राज्य सूची का विषय होता है। आपको पता है कि सम-, समवर्ती सूची, राज्य सूची और केंद्र सूची, तीन प्रकार की सूचियां हैं। और ये जो सूची है वो हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से उठाया था। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा नेशनल फिशवर्कर्स फोरम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। पांचवा क्वेश्चन, महिला आंदोलन का संबंध किससे है? पुरुषों से, महिलाओं से, बच्चों से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो महिला आंदोलन का संबंध महिलाओं से है। ऊपर जैसे तीसरे क्वेश्चन में ताड़ी विरोधी आंदोलन था, जिसमें लैंगिक भेदभाव या लैंगिक असमानता या घरेलू हिंसा, इन सब के बारे में चर्चा किया गया था, वो भी एक प्रकार से महिला आंदोलन उसको संज्ञा दिया जा सकता है, क्योंकि उसमें अधिकतर ऐसे ही मुद्दे थे जो महिलाओं के अधिकार से या महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित थे।
तो महिला आंदोलन का संबंध महिलाओं से है। छठा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पर्यावरण संरक्षण से संबंधित आंदोलन माना जाता है? पहला ऑप्शन चिपको आंदोलन, दूसरा नर्मदा बचाओ आंदोलन, तीसरा टिहरी बांध परियोजना के विरुद्ध आंदोलन, चौथा उपरोक्त सभी। तो पर्यावरण संरक्षण से संबंधित भी बहुत सारे आंदोलन भारत में हुए हैं, जिसमें से चिपको आंदोलन बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ था। पर्यावरण संरक्षण संबंधित जितने भी यहाँ पे आंदोलन हुए हैं उसकी सूची बनाया हुआ है। चिपको आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में, ये उत्तराखंड में शुरू हुआ था। उत्तराखंड खंड में दो तीन शहर से चिपको आंदोलन की शुरुआत, दो तीन गांवों से, बल्कि शहर से नहीं, दो तीन गांवों से शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में चिपको आंदोलन। ये मुख्य रूप से वृक्षों को ना काटने संबंधी एक आंदोलन था। दूसरा नर्मदा बचाओ आंदोलन। नर्मदा नदी जानते हैं कि बिहार, मध्य प्रदेश में बहती है, महाराष्ट्र में और गुजरात में बहती है, तीन राज्यों से होते हुए नर्मदा नदी बहती है। तो उस पर बहुत सारे छोटे छोटे बांध बनाए जाने थे, जिससे बहुत सारे गांव वहाँ पे डूब जाते मध्य प्रदेश में, तो इसलिए वहाँ के लोगों ने नर्मदा बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी। एक है टिहरी बांध परियोजना के विरुद्ध आंदोलन। टिहरी बांध जो कि उत्तराखंड में है, वहाँ पर भी बांध बनाने से ऐसा होता है कि बहुत सारे क्षेत्र होते हैं वो जल भराव की स्थिति में आ जाते हैं, तो उसका विरोध करने के लिए टिहरी बांध परियोजना के विरुद्ध भी विरोध हुआ था। और एक सरदार सरोवर बांध के विरुद्ध भी विरोध हुआ था। तो ये चारों जो विरोध हैं वो पर्यावरण संरक्षण से संबंधित विरोध था। तो इस प्रकार से छठे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। फिर सातवां क्वेश्चन, मंडल आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ अठहत्तर या उन्नीस सौ इकहत्तर। तो इसका ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ अठहत्तर सही हो जाएगा। मंडल आयोग की बात किसी अन्य वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। आठवां क्वेश्चन, चिपको आंदोलन का उद्देश्य क्या था? वनों की रक्षा करना, शिक्षा को बढ़ावा देना, खेलों को बढ़ावा देना या मनोरंजन को बढ़ावा देना। तो चिपको आंदोलन की जो उद्देश्य था वो वनों की रक्षा करना ही था। चिपको आंदोलन इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो जो लोग वृक्ष काटने जाते थे, व्यापारी लोग वनों में, तो वहाँ के जो स्थानीय निवासी थे वो वृक्षों से लिपट जाते थे, उससे चिपक जाते थे, जिससे कि उनका कहना था कि अगर आपको पेड़ काटना है तो सबसे पहले मुझे काटना पड़ेगा, उसके बाद वृक्ष को आप काट सकते हैं। तो ये मुख्य रूप से वनों की रक्षा से संबंधित इसका उद्देश्य था। तो आठवें क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा वनों की रक्षा करना। नौवां क्वेश्चन, कौन सा किसान आंदोलन माना जाता है? तो दिभागा आंदोलन, तिभागा आंदोलन, तेलंगाना आंदोलन, नक्सलवादी आंदोलन या उपरोक्त सभी। तो किसान आंदोलन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तिभागा आंदोलन किसान आंदोलन से संबंधित है, तेलंगाना आंदोलन और नक्सलवादी आंदोलन। नक्सलवादी आंदोलन से संबंधित विस्तृत वीडियो करीब 25-26 मिनट का वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, आप उसको देख करके पूरी उसकी कहानी समझ सकते हैं कि नक्सलवादी आंदोलन किस प्रकार से एक किसान आंदोलन था।
इसके अलावा एक आरटीआई जो कि 2005 में आरटीआई अधिनियम आया था, राइट टू इन्फॉर्मेशन यानी कि सूचना का अधिकार अधिनियम आया था, उस अधिनियम की जो मांग थी वो मजदूर किसान शक्ति संगठन यानी एम के एस एस नाम का एक संगठन ने शुरू किया था, इसकी मांग शुरू किया था। ये राजस्थान में इसकी मांग शुरू हुई थी। उसके बाद से आरटीआई अधिनियम आ गया था जो कि किसी प्रकार के जो दस्तावेज हैं उसको पब्लिक किया जा सकता है, इस प्रकार की मांग है। आरटीआई अधिनियम में बहुत सारे प्रावधान हैं, कभी इसके बारे में चर्चा करेंगे तो विस्तार से समझेंगे। इसका कुल मिला के मतलब ये है कि कोई भी पब्लिक से संबंधित बातें हैं तो उसको पब्लिक किया जाना चाहिए, तो वो आरटीआई से संबंधित है और ये उस समय मजदूरों से संबंधित था, किसानों से संबंधित था, इसलिए इसको भी किसान आंदोलन की श्रेणी में रखा जा सकता है। तो इस प्रकार से नौवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि तिभगा आंदोलन, तेलंगाना आंदोलन, नक्सलवादी आंदोलन, इसके अलावा आरटीआई का जो आंदोलन हुआ था वो सारे किसान आंदोलन की श्रेणी में आ जाएंगे। तो इस वीडियो में मुख्य रूप से इतना ही। इस वीडियो को अपने सभी साथियों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए ताकि पिछले वीडियो और आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।